Hi friends, welcome to my channel. Friends, मैं आज आपको मेरे marigoldflower के बारे में कुछ आपसे बात करूँगी और फ्रेंड्स आप सबको ये बताऊँगी कि मैंने इनको कब ग्रो किया है और अब तक मैंने इसको कैसे केयर किया है। हालाँकि अभी कुछ प्लांट्स है इधर उधर रखा हुआ है, कुछ वैरायटीज़ में है, कुछ टॉल है, कुछ ड्वार्फ है। ये सभी जो है वो मैंने सीड से ग्रो किया है। कलर्स और प्लांट्स तो मेरे यहाँ अवेलेबल होते नहीं हैं, तो ये सब सीड्स से जो मैंने ग्रो किया था, एक बार मैंने सीड्स वगैरह डाली थी उस समय का ये प्लांट्स है। कुछ मैंने डाल दिए हैं, कुछ मैंने वहीं पर छोड़ दिए हैं जो मेरे पॉट्स खाली नहीं थे। ये देखिए हवा के कारण टूट गया है। ये एक्चुअली सीड से भी चलता है और इसकी कटिंग से भी ये प्लांट्स बहुत अच्छे से चलती हैं। तो देखिए ये सब है, ये ड्राफ्ट वैरायटी में है और ये छोटे से छोटे प्लांट्स है, उसी में फ्लावर्स जो है वो आ रही हैं। और ज़्यादातर देखिए एक ही पॉट में मैंने तीन चार छोटे छोटे पौध जो है वो लगाए हुए हैं, तो इसके लिए भरा सा लग रहा है। एक प्लांट में कम से कम छः आठ फ्लावर जो है वो खिल रहे हैं, तो इसके कारण यहाँ पर पूरे फूलों से भरा हुआ है। और ये ग्रो करना बहुत ही आसान है, इसे तो सनलाइट चाहिए, सनलाइट में मैं रखती हूँ, फुल सनलाइट में। और फ्रेंड्स पानी इसे बहुत चाहिए, इसकी मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रहना चाहिए। और एक दिन भी आप पानी नहीं जाएंगे डालेंगे तो ये आपको पता चल जाएगा कि ये लुटक जाएंगे प्लांट। और ये देखिए मैं मिट्टी इस तरह से इसे रखी हूँ, वेल ड्रेन है। और जहाँ पर भी मैं मिट्टी निकालती हूँ, देखिए इस तरह की वेल ड्रेन मिट्टी जो कहीं से भी चिपका हुआ नहीं है, तो इस तरह से मैं रखती हूँ। और लगाने से पहले मैंने इसमें जो है फर्टिलाइज़र मिक्स किया था, उसके अलावा मैं फर्टिलाइज़र ज़्यादा नहीं डाली हूँ इसमें। ये लो मेंटेनेंस है, बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है, तो उसे फर्टिलाइज़र भी ज़्यादा नहीं लगती है, बस इसे एक बार लगा दे और पानी देते रहें। अगर फ्लावरिंग कम है तभी कुछ फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं। और ज़्यादा फ्लावर्स पाने के लिए हमेशा इसमें सूखे हुए प्लांट्स, सूखे हुए ब्रांच, सूखे हुए फ्लावर्स जो भी हैं वो सब आप हटाते रहें फ्रेंड्स। मैं ऊपर चढ़ रही हूँ आपसे बात करते करते, यहाँ पर मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ, तो थोड़ी सी मैं अटक गई यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत नॉइज़ आती है, मैं वीडियोस जो भी रिकॉर्ड करती हूँ तो मुझे अंदर तक आती है तो बहुत तकलीफ़ होती है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ इग्नोर करें इसे। तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ का फ्लावर्स, सूखे हुए फ्लावर्स अभी हटा रही हूँ। ये तो साल भर चलते हैं फ्लावर्स जो हैं, आजकल ये साल भर मेरे यहाँ तो साल भर चलते हैं। तो इस तरह से मैं सूखी हुई फूल और ब्रांचेस और देखिए ये सब मैं ऐसे हटाती रहती हूँ।
फ्लावर्स भी बहुत ही अच्छी खिले हुए हैं, बड़े साइज़ में है फ्रेंड्स, बहुत ही बड़े साइज़ में है, कलियाँ भी आ रही हैं। तो देखिए इस तरह की कलियाँ खिले भी है अभी। टॉल वैरायटी में जो होता है फ्लावर्स जो है वो बहुत दूर दूर तक दिखता है, लेकिन ड्राफ्ट वैरायटी में अच्छी सी पास पास फ्लावर जो है वो दिख, दिखते हैं। और ये वाला कलर एक अलग आया है, दो तीन कलर मेरे पास, थोड़ी सी लाइट एंड डार्क शेड्स में है ये सब। तो इन्हें लगाना बहुत ही आसान है, केयर की ज़रूरत नहीं है, बार बार मिट्टी बदलने की या बार बार फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह की पौधे जो है बिगनर्स या कौन से भी क्लाइमेट हो मेरी तरह आप भी लगा सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ क्लाइमेट ना कुछ ज़्यादा ठंड रहती है, ना कुछ ज़्यादा धूप तो ज़्यादा रहती है, ठंड तो ज़्यादा नहीं रहती। एक महीना ठंड ही हमें काफ़ी रहता है और वो भी थर्टी वन टेम्परेचर पर रहता है। तो सुबह में और शाम में थोड़ा कुछ लगती है, दोपहर में तो कुछ भी ठंड हमें नहीं लगती है, उल्टा समर जैसा धूप निकलता है। तो यहाँ पर भी मैं कुछ पौधे ग्रो करना चाहती भी हूँ, तो कुछ प्रॉब्लम उन्हें हो जाती है। तो इस तरह सूखे हुए फ्लावर्स डालती ही डालती हूँ रहना है और पौधे जो है वो तैयार होते ही रहते हैं। तो इस तरह की जो है हमारी गार्डन में हमेशा फूल जो है वो रहती है। तो इस तरह की पौधे जो है मुझे बहुत पसंद है, केयर भी कम रहती है और हमारे क्लाइमेट में तो बहुत ही अच्छी सी ये चल जाती है। तो वेस्ट जो भी पॉलीथीन है, डब्बा है, कौन से भी है, वहाँ पर आप आराम से इन्हें ग्रो कर लीजिएगा, चल जाएगा ये। आ, ऐसा नहीं है कि इन्हें बहुत बड़ा पॉट चाहिए या गमला चाहिए, मिट्टी के ही चाहिए, ये तो हर इस पे चल जाते हैं। तो बस इसे पानी मॉइस्चर की ज़रूरत रहती है। अगर एक दिन भी आप पानी नहीं डालेंगे तो ये लगता है सूखा हुआ सा, तो इसे पानी की ही ध्यान रखनी है। उसके अलावा इसे आप आराम से ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो मैं आपसे कह रही हूँ, तो अगले वीडियो में मैं आपसे फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय।